हलो नमस्ते आबरवान वालकम तो माई यूटूब चैनल तनमे उनती टालेंट आज के इस वीडियो में हम साइन्स चैप्टर नमबर एक प्लांट्स में शूट सिस्टम के बात करेंगे सो लेट्स लुक अबाट वाट दो वे मीन बाई शूट सिस्टम फ्रेंड्स जैसा कि मैंने आपको प्रिविएस वीडियो में भी बताय था कि प्लांट पोशिन को टू टैप्स में डिवाड़ेट किया गया है इस वीडियो में हम शूट सिस्टम के बात करेंगे जैसा कि हमने रूट सिस्टम में देखा कि रूट सिस्टम ग्रांट के बिलो होता है और उसमें रूट सोती है वैसे ही शूट सिस्टम के बात करते हैं तो शूट सिस्टम में क्या क्या होता है तो फ्रेंट्स शूट सिस्टम के मीन पार्ट के बाद करते हैं तो उनमें स्टम, लीफ, फ्लार एंड फ्रूट होता है यानि कि ये फोर मीन थिंग्स हैं जो के शूट सिस्टम में प्रिजेंट रहती हैं अब हम इनके डिटेल में पढ़ेंगे तो first part we are having the stem इस वीडियो में हम stem और उनकी फुक्शिंट के बारे में discuss करिंँगे so, let's look about what do we mean by the stem stem is the part of the plant that is seen above the ground and mostly grows vertically upwards stemidaes branches branches, leaves, birds, flowers, fruits and seeds, stem exposes the leaves, flowers and branches to sunlight, it also supports the plants when the branches become too heavy, तो यहां पर stem के functions की बारे में बता गया है and its properties तो stem क्या होती है, stem के definition यह होती है कि stem stems plant का वो पार्ट है जो ground के अभव होता है, जो ground के अभव grew होता है, right, तो stem क्या होता है, ground के अभव grow होता है, अब जनरली बहुत से plants में देखा गया है कि यह जो stem होती है, stem कहां से कहां तक है, देखी यहां पर जो ground है, stem जो है वो roots से directly connected तो यहां पर जो stem है तो यह low most parts लेकर upwards तक जहां पर जो हमारी plants है जो हमारी trees वो grow हो रही है तो यहां से यहां तक लेकर जो होते हैं stems तो जैसा कि हम देख सकते कि बहुत सरे plants में generally जो stems होती है वो vertically grow होती यानि कि upwards direction में कुछ इस direction में grow होती है जैसा कि यह plant है बट कुछ plants ऐसे भी होते हैं like creepers for an example we are having the watermelon तो watermelon जो एक creeper है वो एक ऐसा plant है जिसके जो stems है वो horizontal होती है ऐसे और भी बहुत सारे plants है जिनके stems horizontal होती है बट generally जितने भी plant है उन सबके upwards stem देखे गया उनके उन सभी के vertically stems देखे गए हैं और बात करते हैं stem की तो अब stems से जित्तेवे leaves होते हैं flowers होते fruits होते हैं उनकी branches होते हैं वो सभी stems से ही connected है और stem इन सभी को support देता है right stem से ही यह सभी parts release हुए हैं अब बात करते हैं तो जी जो stems है यह leaves को flowers को और branches को sunlight में रखती है इससे क्या होता है photosynthesis process में help मिलती है plant को जैसा कि मैं पता है कि leaves को sunlight चाहिए photosynthesis process prepare करने के लिए और अगर उनको sunlight नहीं मिल पाएगा तो photosynthesis process नहीं होँ पाएगा और अगि photosynthesis process नहीं हो पाएगा तो उनको nutrients नहीं मिले गा और जो stems होते हैं जब plants जैसे कि हम बात करते हैंbanyan tree की तो बन्यान tree की कुछ-कुछ plants के trees कुछ-कुछ plants ये trees बहुत ज्यादा heavy होते हैं तो बहुत ज्यादा heavy होते हैं इसे कारण उनको lift करने के लिए roots के साथ-साथ stem की भी सायता होती है क्योंकि अगर stem उनके strong नहीं होंगे तो of course वो जिते भी heavy है वो of course heavy को support नहीं कर पाएगा जैसा कि हम creepers में देखते हैं तो creepers मताथा तुर्यवी जिस्ट्राँग ट्री गॉप्लांट को स्पोर्ट कर सके हैं अगर वो बहुत ज्यादे हेवाई है यह पाउं नोट यह पाउच बेटिविन तो मुanaा यह जूंट्ट लाइודה बड कॉल्ड दा एपिकल बड विच इस्पॉंसिबल फॉर्ड ग्रोथ अफ दप्लान तो फ्रेंट्स यहां पर थ्री टर्म्स आए हैं जो कि डार्क कोलोस में शैड़ेड है नोड इंडर नोड अपिकल बड तो इन सब को वन बाइवन अंडर स्टैंड करते हैं तो देखें नोड क्या होता है फ्रेंट्स यहां पर लिखा हुआ है कि दूट वह पार्ट है जहां पर स्टैम या लीफज हूटी है ओक Safe तो हम देख सकते हैं कि यह जो ब्रांचि consistent है यह पहर ब्रांचिस यहां इस यह सभी स्टैम से जड़े हुए है रैट तो पॉइंट यहां पर आर गया है यह हो गया आपका हमके से पार्ट से यहां पर यहरह हो हैं और यह गया है अभी सच्पक्रों मिश्ट करें करिके सते नोट वहाएंक अन्या वेड़े में यहां सब्सक्रांट करें एक तो व्हंस और विक्राणड ओने जैनकर आट्व SHEN तो यहां पर हम देख सकते हैं, यहां पर एक node है, जहां से branches release हो रही है, और यहां से भी branches release हो रही है, तो इन दोनों node के जो between gap होता है, इनको हम कहते हैं, inter node, what do we say, inter node, इन दोनों के बीच जो stem portion covered है, उनको ही inter node का जाता है, अब हम बात करते हैं, apical bird की, तो apical bird, plant का वो portion है, plant का वो part है, जो उसके growth के लिए responsible हो साथा है तो हम जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं, this is our apical bird क्योंकि यह वो bird है, bird means plant के growth के लिए जो भी part responsible होता है उसको हम bird कहते हैं, और यह apical bird है, यानि कि सबसे topmost bird यह सबसे topmost bird होता है, और यह plants के growth के लिए responsible होता है plant को बढ़ने के लिए उसके कुछ organs के तो जरूरत होगी, तो yes, जो stem है stem में ही सबसे topmost में apical bird present रहता है The stem conducts water from the roots to the leaves and other plant parts and food from the leaves to other parts of the plant तो friends, यहाँ पर stem के function दी हुई है, कि stem कौन से function को perform करता है तो जैसा कि हम सभी को पता है, shoot system में जो stem present है stem water लेता है, yes, water को leaves तक पहुंचाता है और उसके other plant parts को भी वो supply करता है तो जैसा कि मैं पता है, कि जो roots होते हैं roots के करते हैं, water and minerals को absorb करते हैं तो जो यह water and minerals root के दोरे absorb होता है, यह directly stem तक पहुंचता है अब stem से इसको leaves में जाना होगा, flowers में जाना होगा तभी तो plant को nutrition पहुंचेगा तो yes, stem, water और minerals को supply करता है leaves को और उसके other plant parts को like we are having the fruits and the flowers और अगर stem नहीं होगा, तो जितने भी water और minerals हैं वो सभी plants में transport नहीं हो पाएंगे, और plant को nutrition नहीं मिल पाएगा तो अगर हम stem के बात करते हैं, तो stem क्या करता है एक तो यहाँ पर downwards to upwards गया, यानि कि root system जो है root system से upwards गया water and minerals के लिए, right अब second thing देखते हैं कि यह food के transportation के लिए भी helpful होता है stem जो है, जैसे कि जो leaves है, उसने अपना photosynthesis process प्रिपेर कर लिया photosynthesis process प्रिपेर करने के बाद leaves oxygen रिलीस करता है और starch रिलीस करता है तो इसलिए जो starch होता है, वो हमारे क्या होता है? food होता है, वो plant के लिए food होता है तो वही leaves में प्रिपेर जो food है, वो सभी plant के parts में पहुंचता है like flowers में पहुंचता है and fruits में पहुंचता है, branches में पहुंचता है and in the roots also ताकि सभी को nutrition मिल सके और plant alive रह सके so this is the stem which we have discussed in the shoot system I hope you have liked this video so don't forget to like, share, subscribe and comment to my youtube channel meet with you in the next video thank you